Hello friends, this is Harshad Ahlawat and welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एग्ज़ाम का जो फियर है, फियर ऑफ एग्ज़ाम, ठीक है, तो उसको हम कैसे समाप्त कर सकते हैं, कैसे ख़त्म कर सकते हैं। क्योंकि काफ़ी बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर एग्ज़ाम जैसे जैसे पास आता जाता है वैसे वैसे ही हम जो स्टडी कर रहे हैं उसको पूरे फोकस के साथ नहीं कर पाते और कर ही नहीं पाओगे। इसको थोड़ा समझना होगा। तो देखिए, डर जो है उसको हम मार नहीं सकते, ठीक है, और ना ही हम उसको जीत सकते हैं। हम उसको केवल समझ सकते हैं और केवल समझ ही रूपांतरण यानी कि परिवर्तन लाती है, बाकी कुछ नहीं। अगर तुम अपने डर को जीतने की कोशिश करोगे तो यह दबा रहेगा, तुम्हारे भीतर और गहरा चला जाएगा, उससे कुछ सुलझेगा नहीं, बल्कि चीज़ें जो है और उलझ जाएंगी। जब भी आपको डर लगे या भय उठे तो तुम उसे दबा सकते हो। डर को जीतने का अर्थ है भय को तुम दबा सकते हो, इतने गहरे में दबा सकते हो कि तुम्हारा जो मन है, तो तुम्हारी जो चेतना है वह वहाँ से बिल्कुल गायब हो जाए, तब तुम्हें कभी उसका पता भी नहीं चलेगा, लेकिन वह बेसमेंट में पड़ा रहेगा और अपना काम जारी रखेगा। वह तब भी तुम पर हावी होगा, तुम पर कब्जा करेगा, लेकिन ऐसे परोक्ष ढंग से कब्जा करेगा कि तुम उसका पता भी नहीं चलेगा, लेकिन तब खतरा और भी गहरा हो जाएगा, अब तुम उसे समझ भी नहीं पाओगे। तो भय को जीतना नहीं है और ना ही उसे मारना है। डर को तुम मार नहीं सकते क्योंकि उसमें एक प्रकार की ऊर्जा होती है और कोई भी ऊर्जा कभी भी नष्ट नहीं की जा सकती, खत्म नहीं की जा सकती। तुमने कभी देखा भय के समय तुम में एकदम से बड़ी ऊर्जा आ जाती है, ठीक जैसे क्रोध के समय ऊर्जा आ जाती है। जब आपको गुस्सा होता है, आपको क्रोध आता है, तो उस समय आप में ऊर्जा आ जाती है काफ़ी ज़्यादा। वे दोनों एक ही ऊर्जा के दो आयाम हैं, दो पहलू हैं। क्रोध आक्रामक है और भय अनाक्रामक है। भय है क्रोध की निगेटिव अवस्था और क्रोध है भय की पॉजिटिव अवस्था। जब तुम क्रोध में होते हो तो तुम में किसी कितनी ताकत होती है, एक बात सोच के देखना कि तुम में कितनी ताकत आ जाती है। कमज़ोर से कमज़ोर आदमी में भी क्रोध के समय ऊर्जा भर जाती है। जब तुम क्रोध में होते हो तो एक बड़ी चट्टान भी उठाकर फेंक सकते हो। आमतौर पर उतनी बड़ी चट्टान तो तुम हिला भी नहीं सकते। क्रोध के समय तुम तीन चार गुना ज़्यादा शक्तिशाली हो जाते हो। उस समय तुम ऐसी कई चीज़ें कर सकते हो जो क्रोध के बिना संभव नहीं है। और डर के समय तुम इतना तेज भाग सकते हो कि ओलंपिक खिलाड़ी भी आपसे डरने लगेंगे।
डर से ऊर्जा पैदा होती है, भय ऊर्जा ही है, ठीक है। भय जो है आपका, आपको जो डर लगता है वो आपकी एक प्रकार से ऊर्जा है और ऊर्जा को कभी भी नष्ट नहीं किया जा सकता। तो इस बात को आप दिमाग से निकाल दीजिए कि आप एग्ज़ाम का जो डर है उसको आप ख़त्म कर दोगे, क्योंकि ऊर्जा कभी भी ख़त्म नहीं होती है और डर एक प्रकार की ऊर्जा है। अस्तित्व से ऊर्जा की एक चुटकी भी नष्ट नहीं की जा सकती, इस बात को हमेशा याद रखना। तुम किसी भी चीज़ को नष्ट नहीं कर सकते, केवल उसका रूप बदल सकते हो। छोटे से कंकड़ को भी तुम नष्ट नहीं कर सकते, रेत का एक छोटा सा कण भी नष्ट नहीं किया जा सकता, वह केवल अपना रूप बदल लेगा। पानी की एक बूंद को तुम नष्ट नहीं कर सकते, हो सकता है तुम उसे बर्फ़ बना दो या भाप बना दो, लेकिन वह मौजूद रहेगी, कहीं ना कहीं वह रहेगी ज़रूर। इस अस्तित्व से बाहर तो कहीं भी जा ही नहीं सकती है। भय को तुम नष्ट नहीं कर सकते, इस बात को गांठ बांध लो। और युगों युगों से, सदियों से यही किया गया है। लोग डर को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, क्रोध को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, अपने लालच को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, और इस बात का उनको बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है कि भय, क्रोध और लोभ ये सभी चीज़ें एक प्रकार की ऊर्जा होती है और ऊर्जा को कभी भी नष्ट नहीं किया जा सकता। पूरी दुनिया इसी तरह की कोशिश करती रही है और अब भी कर रही है, और परिणाम क्या हो रहा है? इंसान उथल-पुथल हो गया है। मैं आपसे बता रहा हूँ, इंसान में किसी भी तरीके से बर्फ, बर्फ जो है आपकी, बर्फ को आप पानी में बदल सकते हो, पानी को आप बर्फ में बदल सकते हो, लेकिन आप इसको ख़त्म नहीं कर सकते। कुछ भी नष्ट नहीं हुआ, सब कुछ वैसा का वैसा ही है, बस चीज़ें उलझ गई हैं। कुछ भी नष्ट करने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि पहली बात कुछ भी नष्ट किया जा ही नहीं सकता, तो फिर करना क्या है? सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि करना क्या है अब। तो डर को तुम्हें समझना है, डर क्या है, कैसे उठता है, डर आता कहाँ से है, उसका जो संदेश है वो क्या है, वो कहना क्या चाह रहा है, उसको थोड़ा समझो, बिना किसी पक्षपात के उसमें झांको, तभी तुम समझ पाओगे। अगर तुम्हारी पहले से ही धारणा बनी हुई है कि डर जो है वो गलत है, डर होना ही नहीं चाहिए, मुझे डर लगना ही नहीं चाहिए, तब तुम उसमें झांक नहीं पाओगे, उसको देख नहीं पाओगे। डर का आमना सामना तुम कैसे कर सकोगे अगर तुम पहले से ही उससे इतने डरे हुए हो कि अपने पास आने से भी आप इतने भयभीत हो। अगर तुमने पहले से ही निर्णय कर लिया है कि डर जो है वो तुम्हारा दुश्मन है, तो उसकी आंखों में तुम कैसे झांक सकोगे? दुश्मन की आंखों में कोई नहीं देखता। अगर तुम सोचते हो यह गलत चीज़ है तो तुम उससे बचकर निकलना चाहोगे, उसकी उपेक्षा करना चाहोगे। पहले सारे, सारी धारणाएं, पूरी निंदा को छोड़ो, छोड़। भय एक तथ्य है, इस बात को समझना कि भय जो है आपका डर है वो एक तथ्य है, उसका सामना करना है, उसको समझना है और केवल समझ के द्वारा ही उसको परिवर्तन किया जा सकता है, बदला जा सकता है। वास्तव में समझने से ही वह बदल सकता है, बाकी कुछ और करने की ज़रूरत है ही नहीं। समझ ही उसे रूपांतरित कर सकती है। पहली बात, भय क्या है? भय हमेशा किसी इच्छा के आसपास पनपता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भय हमेशा किसी इच्छा के आसपास पनपता है। तुम प्रसिद्ध होना चाहते हो, संसार के सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति होना चाहते हो, फिर डर शुरू होता है। अगर ऐसा ना हो सका तो क्या होगा? डर लगता है। डर उस इच्छा का बाई प्रोडक्ट है। तुम संसार के सबसे धनवान व्यक्ति बनना चाहते हो, सफलता ना मिली तो क्या होगा? सो भीतर से तुम कांपने लगते हो, तो डर यहीं से शुरू हो जाता है। तुम्हारी किसी स्त्री पर मालिकी है, ये आप थोड़ा सा एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको कि किसी स्त्री पर मालकियत है, तुम भयभीत होते हो कि हो सकता है कल तुम्हारी उस पर मालकियत ना रहे, वह किसी और के पास चली जाए। अगर वह जीवित है तो वह जा सकती है, सिर्फ मुर्दा स्त्रियां कहीं नहीं जा सकती, केवल एक लाश पर ही मालकियत की जा सकती है। उसके पास या उसके साथ कोई डर नहीं है, वह हमेशा तुम्हारे पास रहेगी। तो इसको आप समझे होंगे कि मुर्दे आदमी पर आप मालकियत, अपना हक जमा सकते हो, जो जीवित है, जिसमें ऊर्जा है, उस पर आप अपना हक नहीं जमा सकते। फर्नीचर पर तुम कब्जा कर सकते हो, उसके साथ कोई भय नहीं है, लेकिन कौन जानता है कल वह तुम्हारी नहीं थी लेकिन आज तुम्हारी है। कौन जानता कल वह किसी और की हो जाए। डर लगता है, यह डर मालकियत करने की इच्छा से उठ रहा है। यह एक बाय प्रोडक्ट है, क्योंकि तुम कब्जा करना चाहते हो इसीलिए डर है। अगर तुम कब्जा करना ना चाहो तो फिर कोई डर ही नहीं होगा। अगर तुम्हारी कोई ऐसी इच्छा ना हो कि भविष्य में तुम यह बनना चाहोगे या वह बनना चाहोगे, तो फिर किस बात का डर? नगर तुम स्वर्ग जाना नहीं चाहते, कोई डर नहीं होगा, कोई धर्मगुरु तुम्हें डरा नहीं पाएगा, कोई भी एग्ज़ाम तुमको डरा नहीं पाएगा। अगर तुम एग्ज़ाम को इस नज़रिए से देखोगे कि मुझे पास नहीं हुआ तो, या एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाया तो, अगर तुम कहीं जाना ही नहीं चाहते तो तुमको कौन डरा देगा? अगर आप एग्ज़ाम क्लियर ही नहीं करना चाहते तो आप किस बात का डर? तो सबसे पहले आपको इस चीज़ को समझना होगा।
अगर तुम इसी समय में जीने लगो जिस समय में आप अपना काम कर रहे हो, बैठे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो डर आप देखोगे धीरे धीरे समाप्त होने लगेगा। डर पैदा कैसे होता है? या तो हम पीछे की सोचते हैं या फिर आगे की सोचते हैं। अगर हम इन दोनों चीज़ों को सोचना ही बंद कर दें तो सोचो फिर क्या होगा, डर समाप्त हो जाएगा। तो छोटा सा ये मैं आपको आपके जीवन के लिए या आपकी एग्ज़ाम के लाइफ के किसी भी एग्ज़ाम के लिए लाइफ लेसन देना चाहता था एक वीडियो के ज़रिए। आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आया होगा, और अगर अच्छे से समझ नहीं आया हो तो वीडियो को एक बार दोबारा देखें।